Welcome Tara family, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जो आज की रीडिंग है उस रीडिंग में देखेंगे कि आपको डिवाइन क्या गाइड करना चाहते हैं, आपके लिए क्या मैसेजेस और गाइडेंस है। तो पहली बार जुड़े हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। फिर से वापस आए हैं, इस परिवार का हिस्सा हैं तो भी आपका बहुत सारा वेलकम है। आप सभी का स्वागत है आपके ही परिवार में। तो आज की रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले एक बार देख लेते हैं आपके लिए क्या, तो देखते हैं आपको डिवाइन क्या गाइड करना चाहते हैं, आपके लिए क्या मैसेजेस आते हैं। Thank you so very much dear divine, आप क्या गाइड करना चाहते हैं सभी को। Thank you so very much आपकी गाइडेंस के लिए। क्या जानने की ज़रूरत है आपके लिए? यहाँ पे मैसेज है ब्लेसिंग्स का। ये कार्ड कहता है कि आपकी, आपके लिए यही गाइडेंस है कि आपको जो भी मिले आज उसको आप ब्लेस करें, चाहे दिल में करें चाहे ज़ोर से करें। यानी कि आप खुशी से भी किसी को ब्लेस कर सकते हैं, चुपचाप भी किसी को ब्लेस कर सकते हैं। और जो डिवाइन की ये लाइट है उसको फ्लो होने दीजिए अदर लोगों की तरफ, चाहे वो आपके दुश्मन हो, दोस्त हो, अजनबी हो। और इसकी वजह से या इस प्यार की वजह से, इस हेल्प की वजह से उनको अपने हार्ट चक्रा को ओपन करने में मदद मिलेगी। अपने खाने को ब्लेस कीजिए, पानी को ब्लेस कीजिए, जानवरों को ब्लेस कीजिए, पशु पक्षियों को और पेड़ों को ब्लेस कीजिए। और ये मान के चलिए कि आपकी वजह से इस दुनिया में रोशनी है, या फिर आपकी वजह से आ, आप उस रोशनी को क्रिएट कर सकते हैं जिससे दुनिया में ब्लेसिंग्स आती हैं, कुछ इस तरह से है। और आपके लिए ब्लेसिंग मल्टीप्लाई होंगी, यानी कि आपको यहाँ पे आपकी ब्लेसिंग्स को मल्टीप्लाई करने के लिए कहा जा रहा है। Thank you so very much dear divine. यहाँ पर आपके लिए कार्ड है टेलीपैथी का। ये कार्ड कहता है कि आप टेलीपैथिकली रिसेप्टिव हैं, तो आपको जो भी गाइडेंस मिलेगी आपके माइंड में उसके लिए रिसेप्टिव रहिए और ओपन रहिए आपकी गाइड्स और एंजल्स की मैसेजेस सुनने के लिए। हालांकि लोग उसको ब्लॉक करने की कोशिश करते ही रहते हैं। तो यहाँ पर अदर जो लोगों के थॉट्स हैं वो भी आप तक पहुँच ही जाएंगे, जो भी वो आपके खिलाफ कर रहे हैं। और साथ ही साथ someone is trying to transmit something important to you. कोई इंसान आपके अंदर कोई इंफॉर्मेशन डालने की कोशिश कर रहा है जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, या आप तो कोई मैसेज पहुँचाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन आपको यहाँ पे आपके स्पिरिट गाइड्स कह लीजिए, एंजल्स कह लीजिए, आपको ये कहना चाहते हैं कि आप होप, लव और इंस्पिरेशन की तरफ ही फोकस कीजिए। तो आपको डिवाइन की तरफ से जो भी मैसेजेस रिसीव होंगे उनको कीजिएगा। यहाँ पे हाई प्रीस्ट का कार्ड है और यहाँ पे हाई प्रीस्टिस का कार्ड है। ओके, इन दोनों का रीडिंग के अंदर आना थोड़ा सा ख़तरनाक हो जाता है। हम्म, तो आपसे कहा गया है इस हाई प्रीस्टिस के कार्ड के द्वारा, इस हाई प्रीस्ट के कार्ड के द्वारा कि अपनी लाइफ का कमांड अपने हाथ में लीजिए और जो आप हैं वैसा ही आप रहिए, आपको बदलने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ लीडरशिप क्वालिटी जो आपके अंदर है उसको आगे बढ़ाइए और उसका, उसकी ही प्रैक्टिस कीजिए और जो भी ईमानदारी से आप अपने काम करते हैं उनको कीजिए। अच्छे डिसीजंस लीजिए और अपनी शक्ति को बढ़ाते हुए आगे बढ़ते जाइए। आपके लिए इस समय वक्त है कि आप स्ट्रांग रहें और सेल्फलेस सर्विस करें, यानी कि स्वार्थ की भावना से ना करें, जो भी कुछ करें आप निस्वार्थ होकर करें। Lead with strength and wisdom, strength और विजडम के साथ, शक्ति और ज्ञान के साथ आगे बढ़ते रहिए। और हाई प्रीस्टिस का कार्ड आपसे कहता है कि ये कार्ड जो है फेमिनाइन पावर का कार्ड है, जो देवी शक्ति होती है उसका कार्ड है और विजडम का कार्ड है। आपसे कहा गया है ज़्यादा जो लॉजिक वाली चीज़ें हैं, ज़्यादा रैशनल रैशनल थॉट्स हैं, उनकी तरफ ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है, इनकी ज़्यादा सोचने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी इंट्यूशंस को और अपने साइकिक गिफ्ट्स को इस्तेमाल करें और साथ ही साथ जो भी आपकी तरफ चैलेंजेस आते हैं आपको उनके आंसर अपने अंदर ही मिलेंगे, उसको भी लोग रोकने की कोशिश करते हैं। You are reminded to work with total integrity and compassion. तो आपको यहाँ पे जो बेसिकली कहा जा रहा है वो ये कहा जा रहा है कि आपकी ब्लेसिंग्स तो आपको मिल ही रही हैं और अगर वैसे अगर आपको कोई टेलीपैथिकली कुछ मैसेजेस देना चाहता है तो याद रखिएगा आप उन्हीं मैसेजेस के लिए ओपन है, अपने आप को कह के रखिए कि मैं उसी मैसेज के लिए ओपन हूँ, उन्हीं टेलीपैथिक मैसेजेस के लिए ओपन हूँ जो मेरे हाईएस्ट एंड बेस्ट में है, ना कि जो लोग मेरी तरफ प्रोजेक्ट कर रहे हों या डाल रहे हों। तो देखते हैं डिवाइन आपको यहाँ पे और क्या गाइड करना चाहते हैं। Thank you so very much dear divine. ये तो जस्ट मैंने एक एनर्जी चेक करने के लिए लिया था। Thank you so very much dear divine. क्या गाइड करना चाहते हैं आपके लिए यहाँ पे मैसेज है मून का। Thank you so very much dear divine. ओ यहाँ पे कार्ड है आपके लिए डेविल का, मून और डेविल। मून मैजिक की बात करता है। यहाँ पे कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स का, जिस एनर्जी में रहने के लिए अभी आपको आपके जो गाइड्स हैं, जो आपकी टीम है, आपको कह रही थी। Thank you so very much dear divine. तो ये कार्ड क्लियरली इस चीज़ को कहता है कि मून मैजिक किसी ने किया है। यहाँ पे आपके लिए कार्ड है सन का, पर मैं इसको ले नहीं रही हूँ, लेकिन सन और मून दोनों ही आने से आपकी डेस्टिनी की एनर्जी है यहाँ पे। Thank you so very much dear divine. यहाँ पे कार्ड है वर्ल्ड का, यहाँ पे कार्ड है जजमेंट का। माय गॉड, वाह। आप अपनी रीडिंग में एक चीज़ बहुत क्लियरली देख सकते हैं, सारे ही मेजर अरकाना के कार्ड हैं, बड़े कार्ड हैं, बड़े मैसेजेस हैं, बड़ी रीडिंग है, यानी कि आपकी डेस्टिनी की रीडिंग है। और यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड ही है जो कि एक कोड कार्ड है और बीच में है। Thank you so very much dear divine.
हम्म, ओके, यहाँ पे है एट ऑफ कप्स का card. Thank you so very much dear divine. ओ, यहाँ पे है हर्मिट का कार्ड। बहुत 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 ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज। यहाँ पे है पेज ऑफ पेंटाकल्स का card. Okay, bottom of the deck है किंग ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड। इससे खूबसूरत एनर्जीज और क्या हो सकती हैं। तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं पहले ही बता दूं, अगर आप ब्लैक मैजिक में विश्वास नहीं करते हैं तो ये रीडिंग आपके लिए नहीं है, क्योंकि मेरे चैनल पे तो ये एनर्जीज हैं और मैं इसके बारे में बात करती ही रहती हूँ, जो कि लोग नहीं चाहते कि मैं करूँ, लेकिन मैं तो करूँगी। तो यहाँ पे ये बात इसलिए करनी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे मैसेजेस ही ऐसे हैं। मून का कार्ड आपके लिए हिडन एनिमी की बात भी करता है और मून का कार्ड आपकी साइकिक एबिलिटी की बात भी करता है, और साथ ही साथ यहाँ पे कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स का। तो जो ये, तो जो यहाँ पे ये कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स का और यहाँ पे ये कार्ड है मून का, ये क्लियरली आपकी साइकिक एबिलिटी की बात कर रहा है और यहाँ पर आपके हर्मिट वाली एनर्जी की बात कर रहा है। लेकिन इस मून और इस क्वीन ऑफ कप्स के बीच में आता है डेविल। डेविल जो आपको बांधने की कोशिश करता है, डेविल जो आपको अपने पे ट्रस्ट नहीं करने देता, एक डुअलिटी की एनर्जी है। तो किसी जेमिनाई पर्सन से हो सकता है आप डील कर रहे हो, पाइसिस से आप डील कर रहे हो, लिब्रा से आप डील कर रहे हो, या आप खुद भी यहाँ पे मिथुन तुला या मीन राशि के हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे डुअलिटी की एनर्जीज़ हैं। यहाँ पे वो एनर्जीज़ हैं जहाँ पर या तो आप इस सन मून राइजिंग के अंदर हैं जेमिनाई, लिब्रा और पाइसिस की, या फिर जो लोग भी आपके खिलाफ काम कर रहे हैं या फिर जिन लोगों के साथ आप डील कर रहे हैं किसी भी सिचुएशन में, वो लोग कहीं ना कहीं उस एनर्जी की बात करते हैं जो कि है डुअलिटी की। ठीक है, तो यहाँ पे आपके लिए जो एनर्जीज हैं ये कहती हैं कि आप उस एनर्जी से बाहर निकल रहे हैं। आपको जो डेविल ने बांधने की कोशिश की है, एक आप उस चीज़ से रिलीज़ हो गए हैं, आप फ्री हो गए हैं और आप टोटली बाहर हैं, अब आप उसके बंधन में नहीं हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप बंधन में नहीं हैं तो लोग आपके ऊपर अटैक नहीं करते। तो आपके ऊपर ये अटैक चालू है, यानी कि ये अटैक यहाँ पे किया जा रहा है आपकी लाइफ में। आपकी लाइफ में ये जो मून की एनर्जीज है ना, ये हिडन एनिमी की बात करती हैं। तो एक आपके ऊपर न्यू मून और फुल मून दोनों या इक्लिप्स के टाइम पे बिल्कुल ब्लैक मैजिक हुआ है। अगर आपको लगता है आपके साथ नहीं हुआ है, मैं फिर कह रही हूँ ये रीडिंग आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये क्लियरली दोनों कार्ड साथ में आने का मतलब ही यही है कि आपके ऊपर ब्लैक मैजिक हुआ है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे वर्ड और जजमेंट का कार्ड है, जो कि बहुत कमाल की बात है, क्योंकि ये कार्ड है आर्कएंजल गैब्रियल का और यहाँ पे ये कार्ड बात करता है कंप्लीशन की, और ये दोनों ही कार्ड कार्मिक कार्ड हैं। तो आपके गुड कर्मा का जो रिजल्ट है वो यहाँ पे है, चाहे आपको नहीं दिखाई दे रहा हो। जैसे कई बार आप लोग कहते हैं कि आपके साथ न्याय नहीं हो रहा है, देखिए सबके लिए एक जैसे मैसेजेस नहीं होते। बेसिक एनर्जीज जो हैं आपके लिए जो इम्पोर्टेंट हो सकता है वो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन सबकी सब अपनी जर्नी में अलग हैं। हो सकता है आप दूसरों पे ब्लैक मैजिक करते हों, कोई आप पे कर रहा है तो आप बदला लेने के लिए करते हो। तो डेफिनेटली ये एनर्जीज आपको सर्व कैसे करेंगी? अगर आप भी ब्लैक मैजिक की एनर्जीज में हैं, आप लोगों को कोसते रहते हैं या दिन रात आप यही सोचते रहते हैं कि आपके साथ बुरा हुआ है, आपके साथ कुछ अच्छा नहीं हुआ या अच्छा नहीं हो सकता। कहने का मेरा मतलब ये है, ये उस इंसान की एनर्जीज़ हैं, आपको इसे समझ में आ जाएगा। ये उस इंसान की एनर्जीज़ हैं जिसका फोकस अपनी ब्लेसिंग्स पे है, अपने आप पे है, अपनी चीज़ों को ठीक करने पे है, अपने आप को बेहतर बनाने पे है और उसमें वो किसी का नुकसान नहीं कर रहा है। अपने आप को देख रहा है, अपने आप को सर्च कर रहा है, अपने आप को जान रहा है, अपने आप को हर लम्हे हर समय के साथ बेहतर बना रहा है। क्या आप बना रहे हैं, क्या आप कर रहे हैं, तो ये एनर्जीज़ आपकी हैं, नहीं तो ये एनर्जीज़ आपके लिए कुछ कुछ हैं और कुछ कुछ नहीं हैं। एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप देखिए यहाँ पे ना मून और एट ऑफ कप्स का कार्ड आपके मन उचटने की बात करता है। तो आपकी किसी ऐसी सिचुएशन में जहाँ पर जहाँ पर पास्ट में आप में से कुछ लोगों का जो मन है उचटा है किसी जगह से, आप वहाँ से आगे बढ़े हैं, या किसी रिश्ते से जहाँ पर कुछ सर्व नहीं हो रहा था। ये कार्ड भी इक्लिप्स की एनर्जी बताता है, ये कार्ड भी इक्लिप्स की डबल इक्लिप्स की एनर्जीज हैं यहाँ पे। तो ग्रहण जैसी एनर्जीज हैं या ग्रहण जैसा जीवन है, कुछ वैसी एनर्जीज हैं। लेकिन यहाँ पे जो ये डेविल का कार्ड है ये कहता है कि ये ना एक इल्यूज़न आपकी लाइफ में ज़रूर क्रिएट किया गया है, क्योंकि यहाँ पे आपने जिन रास्तों पे चलना चूज़ किया उन रास्तों की मंजिल आपको नहीं पता थी कि आप कहाँ जा रहे हैं। बस आप चल रहे थे, बस आपको जाना था, बस आपको कुछ करना था। लेकिन यहाँ पे ना अगर आपने किसी जगह को छोड़ा भी है, आपका मन भी उचटा है या फिर आपका मन नहीं लगा है, तो वहाँ पे कुछ लोग आपकी लाइफ में, कुछ लोगों के लिए आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग रहे थे जो कि डेविल हैं, जिन्होंने आपको बांध के रखने की कोशिश की, आप पे मैजिक वगैरह किया, या फिर आपके लिए टॉक्सिक एनर्जी थी, या फिर कर रहे हैं जो कि आपको बांध के रखने की कोशिश कर रही हैं ऐसी जगह पे जो आपके लिए टॉक्सिक है, साथ ही साथ जो आपको सर्व नहीं करती और साथ में जहाँ पर आपका कोई भी भविष्य नहीं है। ये एनर्जीज़ हैं। आप में से कुछ लोग ऐसे लोगों के साथ डील कर रहे हैं जो लोगों से कमांड लेते हैं, यानी कि यानी कि लोग उनको बताते हैं कि तुम्हें कहाँ, कब, क्या, कैसे करना है। यहाँ पर डेफिनेटली जो लोग भी आपके साथ में गलत व्यवहार कोई करते हैं या कर रहे हैं या करना चाहते हैं, वो इसलिए ही या किया है पास्ट में, यानी कि ये देखिए पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर की एनर्जीज हो सकती हैं। हो सकता है पास्ट में आपके साथ ऐसा हुआ हो तो आपके लिए सिचुएशन क्लियर हो रही है कि क्यों हुआ था इस रीडिंग के अंदर, या प्रेजेंट में चल रहा हो या कोई फ्यूचर इवेंट हो जहाँ पर ये चीज़ें आपके साथ होने वाली हों, तो सावधान रहिएगा। तो यहाँ पे जिन लोगों, जो लोग भी आपके बुरे में काम कर रहे हैं, जो लोग भी आपके हिडन एनिमीज़ बने हुए हैं, जो लोग भी आपकी चीज़ों को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, कर रहे थे या कर सकते हैं, वो लोग किसी से कमांड लेते हैं। यानी कि कोई एक ऐसा इंसान जो कि खुद किसी और का कमांड लेता है, उसका कमांड लेते हैं, उसकी तरफ जाते हैं, उसका मुंह देखते हैं, उससे मैसेजेस लेते हैं, उससे गाइडेंस लेते हैं, फिर जाते हैं, फिर देखते हैं कि इस समय पे हमें ये करना है, इस मून पे हमें ये करना है, इस मून साइकिल पे हमें ये करना है, जब यहाँ पे ये तारा होगा, ये प्लेनेट होगा, ये कहानी होगी, तब हमें जाके ये मैजिक करना है, कहीं पानी में करना है, कहीं पहाड़ों में करना है, कहीं घास में करना है, कहीं मिट्टी में करना है।
बांधना कैसे है, अपना कंट्रोल कैसे दिखाना है, कैसे चीज़ों को ख़राब करना है। तो यहाँ पे ना ये सारी जो एनर्जीज़ है ना आपकी लाइफ में या तो रिफ्लेक्ट कर रही थी, कर रही हैं या करेंगी। एट ऑफ कप्स का कार्ड आपके लिए उस एनर्जी की बात करता है जहाँ पे ना आप ऐसे टॉक्सिक एनवायरनमेंट से बाहर निकलना चाहते थे या आप चाहते हैं जो कि आपको सर्व नहीं कर रहा। आप अभी भी कुछ ऐसे लोगों के साथ हो सकते हैं या ऐसी एनर्जीज़ आपकी लाइफ में हो सकती हैं जो कि आपकी तरफ प्रोजेक्ट की जा रही हूँ, जिससे कि आप अपनी उस जगह को छोड़ दें जहाँ पर आप हैं, या फिर आप उन कामों को छोड़ दें जहाँ पर आप जिन कामों को आप करते हैं। आपको अकेला करने की कोशिश हो सकती है, आपको किसी नए रास्ते पर डालने की कोशिश हो सकती है, आपको किन्हीं पुराने रास्तों से खींचने की कोशिश हो सकती है। यानी कि आप जिन कामों को करते हैं उन कामों को ना करते हुए आप उन कामों को करने लगे जिन कामों को आप नहीं करना चाहते हैं। यानी कि देखिए ये जो ये बात ये बात मैं क्यों कह रही हूँ आपसे, ये एट ऑफ कप्स का कार्ड है। एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप चीज़ों को लेट गो कर रहे हैं, यहाँ पर इमोशनल डिसबैलेंस एक है और आप इसे छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन आगे जहाँ आप बढ़ रहे हैं वहाँ पर भी तो पहाड़ है, वहाँ पर भी तो कोई विज़न क्लियर नहीं है, वहाँ पर भी तो पता ही नहीं है कि जाना कहाँ है। तो कोई इंसान ऐसे तो कहीं नहीं जाएगा कि उसे पता ही ना हो कि जाना कहाँ है। ये उसी सिचुएशन में हो सकता है जहाँ डेविल आपके सर पे चढ़ा हुआ हो या फिर डेविलिश लोग आपके साथ में हो, टॉक्सिक एनवायरनमेंट आपके साथ में हो, नार्सिसिस्टिक बिहेवियर आपके साथ में होता हो, नकारात्मक ऊर्जा में आपको रखने की कोशिश की जाती हो या की गई थी या की जा रही है, की जा सकती है। तो अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो आपके लिए उस जगह से आगे निकलना ही ठीक है, क्योंकि आपके लिए डेविल की एनर्जीज नहीं है, आपके लिए बनना ठीक नहीं है, आपके लिए छुपे हुए लोगों से सावधान रहना ज़रूरी है, क्योंकि ये कार्ड हिडन एनिमी की एनिमीज़ की बात करता है। आपके लिए मून साइकिल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आपके लिए आपके इमोशंस इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आपकी साइकिक एबिलिटीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है। और जो यहाँ पे एक सबसे बड़ी चीज़ है वो ये है कि जितनी बार भी इन लोगों ने किसी या किसी ने भी आपका कोई नुकसान करने की कोशिश की है, उस नुकसान ने हमेशा ही आपको ना एक कदम, दो कदम, दस कदम आगे ही बढ़ाया है। यानी कि यहाँ ऑर्डर लिए गए, प्लानिंग प्लॉटिंग की गई, यहाँ पे चीज़ों को समझा गया, समझने की कोशिश की गई, चीज़ों को क्रिएट करने की कोशिश की गई, आह्वान किया गया, पिटिशंस की गई, एनर्जीज बुलाई गई, स्पिरिट बुलाई गई, कहानियाँ बनाई गई। और उसके बाद में जब ये चीज़ें हुई, इन्होंने आपको आगे बढ़ने में मदद की, क्योंकि इससे आपको कोई नुकसान नहीं हुआ है, जो मैं यहाँ समझ पा रही हूँ। अगर आप किसी चीज़ को लेट गो करके आगे बढ़ भी रहे हैं तो भी आप सेटिस्फाइड हैं। क्यों सेटिस्फाइड हैं? क्योंकि आप में लालच नहीं है। अगर आप में लालच नहीं है तो डेफिनेटली आप अपनी ब्लेसिंग्स पे फोकस कर रहे हैं और आपने वही किया है और आपको वही करना चाहिए। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड उस एनर्जी की बात करता है। पहले तो ये वाटर एनर्जी की बात ही करता है, यानी कि पाइसिस, स्कॉर्पियो और जो वाटर साइन होता है कैंसर, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस की बात करता है। और यहाँ पे कार्ड है आपके लिए हर्मिट का, जो वर्गो की बात करता है। तो यहाँ पे आप में से कुछ लोग जो हैं अपनी किसी स्थिति को संभालने के लिए या किसी सिचुएशन को संभालते संभालते अपने आप में ही इतना एकाग्र हो गए हैं या अपने आप में ही इतना मगन हो गए हैं या हो रहे हैं या हो चुके हैं, जिससे कि आपकी लाइफ जो है बैलेंस हो गई। यानी कि अगर ये क्वीन ऑफ कप्स है तो इसके क्लैरिफिकेशन में यहाँ पे हर्मिट का कार्ड है। तो आपने बाहरी दुनिया से रिश्ता छोड़कर आपने अंदर की दुनिया से जो नाता जोड़ा है उसने आपको कई ऐसी चीज़ों को छोड़ने में मदद की है जो कि आपको या किसी को लगता था कि छोड़नी मुश्किल है, क्योंकि जो लोग डेविल के साथ बंधे हैं या फिर जो लोग नेगेटिव एनर्जीज़ के साथ में बंधे हुए हैं और आपकी तरफ वही एनर्जी थ्रो करते हैं, तो उन्होंने आपको अपने जैसा समझा कि आपके लिए चीज़ों को छोड़ना, सिचुएशन से आगे बढ़ना, अपने डिसीजन लेना आसान नहीं था या आसान नहीं है, इसलिए वो आपको इस चीज़ों में बांध रहे हैं। लेकिन अभी आप उस सिचुएशन में हैं जहाँ पर आप बैलेंस हैं, जहाँ पर आप खुद को नर्चर कर रहे हैं, जहाँ पर अगर आपका बाहरी दुनिया से संपर्क टूट भी रहा है या टूटता भी है तो आप अंदर की दुनिया में जा रहे हैं जो कि आपके लिए ज़रूरी है। ये कार्ड भी अंदर की दुनिया में जाने की बात करता है, आपके इनर सर्च की बात करता है, अपने अंदर सब ढूंढने की बात करता है। हालांकि लोग उसको भी ख़राब करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड भी बात करता है कि इसका फोकस अपने आप पर है। क्वीन है, क्वीन को किसी पे ज़रूरत नहीं है और फोकस करने की, संपूर्ण है, अपने आप में कंप्लीट है, अपने आप में एक अथॉरिटी में है। तो यहाँ पर आपके साथ में जो कुछ भी हुआ है लाइफ में, ये आपके लिए ब्लेसिंग्स की तरह है और आप एक बैलेंस जगह पे हैं। अब यहाँ पे वर्ड और जजमेंट दोनों का ही कार्ड है जो कि कंप्लीशन की बात करता है, और वर्ड और जजमेंट के इस कार्ड के अंदर एक एनर्जी है पेज ऑफ पेंटाकल्स की, यानी कि ये दोनों कार्ड कंप्लीशन की बात करते हैं और पेज ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड बात करता है न्यू बिगनिंग्स की, न्यू स्टार्ट की। तो आपकी लाइफ में जिस भी एनर्जी में आप हैं, जिस भी तरह से आप आगे बढ़ रहे हैं, जिस भी चीज़ को आप लाइफ में क्रिएट करना चाहते थे या करना चाह रहे हैं, उसमें आपके लिए है ब्लेसिंग्स। इसलिए आपसे कहा गया है यहाँ पर हाई प्रीस्ट के कार्ड के द्वारा, आपके लिए यहाँ पर हाई प्रीस्टिस के कार्ड के द्वारा कि अपनी लाइफ के अंदर आप उन चीज़ों पर फोकस कीजिए जो कि आपकी इनर स्ट्रेंथ से आती हैं, जो कि आती हैं आपके विजडम से, जो कि आती हैं आपके नॉलेज और एक्सपीरियंस से। यानी कि ये प्रॉपरली उस इंसान की एनर्जीज हैं या उस इंसान के लिए मैसेजेस हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ अपने आप पे ही ट्रस्ट करने की ज़रूरत है, किसी और पे नहीं, किसी और बात पे नहीं। ये आपके लिए बहुत ही अच्छे और खूबसूरत मैसेजेस हैं। एक्चुअली आपके लिए ब्लेसिंग्स हैं, क्योंकि जो लोग भी आपको ख़त्म करना चाहते हैं, जो लोग भी आपको बांधना चाहते हैं, जो लोग भी ये चाहते हैं कि आपको ये, ये लगे, ये लगे कि आपका सर्कल कंप्लीट नहीं हुआ है, ऑलरेडी होकर न्यू बिगनिंग भी हो चुकी है। Spirit realm is real, you will see. तो आप देखेंगे, आप पाएंगे और आपको यही मिलेगा कि जो दूसरी दुनिया है वो रियल है। अगर देखिए, जैसे मैंने कहा था, अगर जो लोग ब्लैक मैजिक पे विश्वास नहीं करते उनके लिए ये रीडिंग नहीं है। यहाँ पे ऑलरेडी अगर आप देखें इस रीडिंग के अंदर यहाँ पे स्पिरिट है, ये स्पिरिट का कार्ड है। ये हिडन एनिमी की बात तो करता ही करता है, लेकिन इस टैरो कार्ड के अंदर, इस टैरो डेक के अंदर ये स्पिरिट है, इसकी ये एंटिटी है एक, ठीक है। तो आप ये पाएंगे यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है spirit realm is real, you will see. तो आपको ये पता चलेगा, जिन लोगों को यकीन नहीं है या जिन लोग, जो लोग ट्रस्ट नहीं करना चाहते कि डेविल भी रियल है और यहाँ पे एंटिटीज़ भी रियल हैं और जो डिवाइन है, एंजल्स हैं, वो भी रियल हैं। यानी कि यहाँ पे आप में से कुछ लोगों का जो विश्वास है या तो पक्का हुआ था या पक्का हो रहा है या पक्का होगा।
You are free to make choice choices but you are not free from consequences, think twice. तो आपको जो भी डिसीजन लेने हैं, आपसे यही कहा गया है कि आपको दो बार सोचना होगा, क्योंकि हो सकता है कि आने वाले समय में या इस टाइम पीरियड में आपके लिए कोई ऐसी चीज़ें हों जहाँ पर आपके लिए दो पहलू हों हर एक चीज़ के। तो आपको अपने अंदर की दुनिया पर भी फोकस करना होगा, आपको अपनी बाहर की दुनिया पर भी फोकस करना होगा, तभी आप सही डिसीजन ले पाएंगे। यहाँ पर भी देखिए वर्ड और जजमेंट दोनों का कार्ड है, यानी कि यहाँ पे आपकी एक जो रीस्टार्ट और कंप्लीशन दोनों ही है, इकट्ठा ही है, अंदर जाना और बाहर जाना इकट्ठा ही है। और जैसे कि मैंने आपसे पहले ही कहा डुअलिटी की एनर्जीज हैं, और यहाँ पर भी लिखा है थिंक ट्वाइस, तो हर एक पहलू को दो बार सोचने की ज़रूरत है। एंजल्स ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए यहाँ पे। Thank you so very much dear divine blessings के लिए। You are your own guardian here, so that is your responsibility to take good care of yourself in every way. Don't depend too much. तो आपको यहाँ पे कहा गया है कि आप अपने गार्डियन, गार्डियन एंजल खुद हैं, आपको अपना ध्यान खुद रखना है, आपको अपनी केयर खुद करनी है, और यही आपकी जिम्मेवारी भी है। आपकी जो मेंटल फिजिकल हेल्थ है, इमोशनल हेल्थ है, आप क्या चूज़ कर रहे हैं, आपको नार्सिसिस्टिक कुछ भी चूज़ नहीं करना, आपको गुस्से में कुछ चूज़ नहीं करना, आपको इमोशनल होके कुछ चूज़ नहीं करना, आपको जो भी चूज़ करना है वो करना है एक ऐसी बेहतर जगह से जो कि आपके लिए अच्छी होती है। और सबसे बड़ी बात जो है वो ये है यहाँ पे कि अगर आप ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर हैं जहाँ पे लोग नार्सिसिस्टिक हैं, चाहे वो आपका बॉस है, आपकी फैमिली है, आपके रिश्ते हैं, आप किसी ऐसे एडिक्शन के अंदर हैं, आप किन्हीं ऐसी चीज़ों में पार्टिसिपेट करते हैं, जो मुझे यहाँ पे महसूस हुआ मैंने आपको बता दिया, जो कि रियल नहीं है। यहाँ पे कोई चीज़ ना बैकफायर करेगी, जो मैं समझ पा रही हूँ। ये एनर्जीज़ जो भी आपकी तरफ भेज रहे हैं या किसी ने भेजी थी या भेज, भेज चुके हैं, जो कुछ भी है यहाँ पे, ये चीज़ ना बैकफायर करेगी। और जिन लोगों ने भी आपकी तरफ एनर्जीज भेजी, एंटिटीज़ जगाने की कोशिश की या करी थी या कर रहे हैं या करना चाहते हैं, वो लोग देखेंगे कि स्पिरिट रियाम रियल है, एंजल्स रियल हैं, गॉड रियल है और डेमोन भी रियल है। यानी कि ये जो चीज़ें आपके साथ में अगर कोई खेल खेल रहा है ना, ये वाले स्पिरिट रियाम वाले, ब्लैक मैजिक वाले, चीज़ों वाले, आपकी लाइफ के साथ खेलने वाले, उसके लिए ये चीज़ बहुत स्ट्रांगली बैकफायर करेगी। इसलिए आपसे कहा गया है अपने ऊपर ही डिपेंड रहना है कि आपको क्या करना है, और अपनी एनर्जीज को इसलिए क्लियर करना है क्योंकि अगर कोई आपको टेलीपैथिक मैसेज भेजता है, जैसे कि हमने शुरू में देखा, जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, या फिर वो आपको किसी गलत रास्ते पे डालना चाहता है या कोई हेल्प करना चाहता है, वो आपके लिए सही है भी या नहीं। देखिए कई बार क्या होता है ना कि जो आपके ख़िलाफ़ काम कर रहे होते हैं वो आपको ना बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे और खूबसूरत प्यार भरे मैसेजेस देंगे। तो याद रखिएगा इस तरह के मैसेजेस के पीछे, इस तरह के ऑफ़र्स के पीछे, इस तरह के जो रिलेशंस आपकी लाइफ में आते हैं या आने की कोशिश करते हैं, चाहे वो पुराने हो या नए हो, वो आ रहे हैं इस एनर्जी से, डेविलिश एनर्जी से, और उसके ऊपर जामा पहना हुआ है, ऑर्डर लिया जा रहा है कि किस तरह से जाया जाए, किस टाइम पे जाया जाए, किस तरह से किया जाए, जो अपने पास से किसी को भटका दिया जाए, अपने रास्तों से किसी को भटका दिया जाए, या क्या किया जाए ऐसा जो टेम्पटेशन की तरफ कोई खिंचा चला आए। आपको नहीं जाना, आपको अभी किसी की ज़रूरत नहीं है।
Don't go for sugar coat things. मैंने अभी क्या कहा, आपको ऐसी किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आपको शुगर कोट चीज़ों की तरफ नहीं जाना, मीठी चीज़ों की तरफ नहीं जाना। Thank you so very much dear divine आपका मैसेजेस कंफर्म करने के लिए। देखिए अभी इस बात को मैंने आपसे कहा किस तरह से भटका दिया जाए गलत करके किसी इंसान को, ये रीडिंग उसी के बारे में है। आपको लगता है कि मैसेज रिपीट हो रहा है, हाँ तो मैसेज रिपीट होगा, अगर एनर्जी ही वैसी है तो मैसेजेस भी रिपीट होंगे ही होंगे। सबको खुश नहीं किया जा सकता किसी भी रीडिंग में भाई। You are creator of your own destiny. Those who don't know और don't wish to know will always follow other trails with fear, copy, laziness and shortcuts. तो इस डेक को जब मैंने बनाया था ना, ये मैंने डिवाइन से स्पेशली रिक्वेस्ट करके मैसेजेस उनसे कनेक्ट होकर लिए थे, स्पेशल मैसेजेस लिए थे। तो उसमें ना ये लास्ट के थ्री कार्ड्स बचे थे, तो मैंने उनको बोला था कि आप मुझे थ्री स्पेशल मैसेजेस दे दीजिए। तो ये क्रिएटर की तरफ से आपके लिए मैसेजेस हैं। पहला आपके लिए ये है, दूसरा और एक इसमें और है। तो आपके लिए दो चीज़ों को समझना ज़रूरी है कि अभी आपकी लाइफ में वो सर्कल चल रहा है जहाँ पर आप कुछ बना रहे हैं, साथ ही साथ आप कुछ बढ़ा रहे हैं। अभी आपकी लाइफ में वो टाइम पीरियड नहीं आया है जहाँ पे आप ये माने कि आपका काम पूरा हो चुका है। अभी आपको बहुत सारे काम करने हैं और बहुत ज़्यादा काम करने हैं, इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि आप भाग नहीं सकते। आप हर्मिट की एनर्जीज में रह सकते हैं पर आप भाग नहीं सकते, आपके ऊपर जिम्मेदारियां हैं। You are creator of your own destiny, आप अपने भाग्य के विधाता खुद हैं। तो जो लोग ये नहीं, दोज हू डोंट, जो लोग ये नहीं जानते और जो लोग ये नहीं जानना चाहते, वो हमेशा ही दूसरों के ट्रेल्स को, दूसरों के रास्तों को फॉलो करेंगे जो उनको दिखाया जाएगा। जो उनको दिखाया जाएगा वही वो फॉलो करेंगे। और आप अगर वही करना चाहते हैं तो फिर आप एक फियर के एनर्जीज में हैं, आप लोगों को कॉपी करते हैं, आप लेजीनेस में हैं और शॉर्टकट्स ढूंढते हैं। तो आपको यहाँ पर डिवाइन यही गाइड करना चाहते हैं कि अपने भाग्य के विधाता खुद बनो और दूसरे लोगों की तरफ डिपेंडेंट नहीं हो। अपने भाग्य में क्या लिखा है, किस तरफ जाना है, क्या क्रिएट करना है, उसके लिए सोचो, क्योंकि आप अपनी चॉइसेस करने के लिए फ्री हो, आप बंधे हुए नहीं हो। बंधा होना, जैसे कहते हैं ना, एक एनर्जी, एक कहावत है या ऐसे ही कहा जाता है कि आप कोई पेड़ थोड़ी ना है कि आप चल नहीं सकते, आप वहाँ से हट नहीं सकते। आपकी विश है, आपकी चॉइस है कि आप वहाँ पे रहना चाहते हैं, आपकी मजबूरी है, आप किसी वजह से रह रहे हैं, आप कुछ भी, कोई भी बात आप कह रहे हैं, पर वो आपकी चॉइस में आता है, आपकी फ्री विल में। चाहे आप कहें कि मेरे पास जाने के लिए कोई जगह नहीं, चाहे आप ये कहें कि मैं कोई डिसीजन नहीं ले सकता, मुझ में वो हिम्मत नहीं है, नहीं ले सकती, उस उतनी हिम्मत नहीं, आप कुछ भी कहें, पर वो आपकी चॉइस है, वो आपकी फ्री विल में आ जाता है आपके लिए चॉइस करना। Rewards for your good deeds, मैंने अभी आपसे क्या कहा था, कर्मा के कार्ड है यहाँ पे, आपके अच्छे कर्मास का रिजल्ट आपको यहाँ पे डिवाइन दे रहे हैं, इसलिए ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए। ठीक है, so very much dear divine.
Gratitude is must for energy exchange. तो ईश्वर के साथ आप अपना ग्रेटिट्यूड ज़रूर एक्सचेंज कीजिए, ईश्वर को धन्यवाद दीजिए इन सारी ब्लेसिंग्स के लिए, और जिन चीज़ों से भी वो आपको बचाते हैं, चेताते हैं, आपको गाइडेंस देते हैं, आपको देखते हैं, उसके लिए आपका धन्यवाद देना बनता है। रियलाइज़ योर सेल्फ वर्थ, तो आपको अपनी सही कीमत पता होनी चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि आप कितनी हाई वैल्यू रखते हैं। अगर कोई आपके सामने कोई ऐसा ऑफ़र, कोई ऐसी जॉब, कोई ऐसा रिश्ता लेकर आता है और ये कहता है कि तुम्हारे लिए मैं सबसे अच्छा हूँ, मैं सबसे अच्छी हूँ, मैं सबसे बेहतर तुम्हें काम दे सकता हूँ, मैं सबसे बेहतर तुम्हें काम दे सकती हूँ, भाई वो डेविल की एनर्जी से आ रहा है। अपनी वर्थ को जानना है। अगर आपको किसी से बार्गेन करना है, अगर आपको किसी से अपनी सैलरी बढ़वानी है, अगर आपको किसी चीज़ की मांग करनी है, तो आप यहाँ पे वो कर सकते हैं। I am here to protect you from any harm, spiritual, physical and psychic. तो ये आपके लिए मैसेज है डिवाइन की तरफ से। डिवाइन यहाँ पर हैं आपको प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी तरह के हार्म से, चाहे वो स्पिरिचुअल हो, फिजिकल और साइकिक हो, चाहे कोई साइकिक अटैक करे। मैंने आपसे क्या कहा था, मुझे ना ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी, बैकफायर एनर्जी महसूस हो रही है। कोई ना कोई एनर्जी ऐसी या तो हुई है या फिर होगी, जब भी आपकी तरफ जाएगी कोई एंटिटी या कोई वो एनर्जी, वो बहुत स्ट्रांगली बैकफायर होंगी, बहुत strongly. Mother earth need more love, prayers and compassion. तो मदर अर्थ से प्यार कीजिए, मदर अर्थ को थैंक यू बोलिए, क्योंकि देखिए मदर अर्थ की एनर्जीज का लोग बहुत यूज़ करते हैं, गलत यूज़ करते हैं अपने इन रिचुअल्स वगैरह में, चीज़ों में। तो मदर अर्थ को वैसे वो अब नहीं चाहिए, इसलिए भी मुझे लगता है कि अगर कोई इस तरह की चीज़ क्रिएट की गई ना तो वो भी बैकफायर होगी। अगर, अगर मदर अर्थ की एनर्जीज़ का यूज़ करके कोई चीज़ आपकी तरफ भेजी गई है तो डेफिनेटली वो बैकफायर होगी, क्योंकि मदर अर्थ को लव चाहिए, प्रेयर चाहिए और कंपैशन चाहिए। तो आपके लिए यही ब्लेसिंग्स हैं फ़िलहाल के वक्त के लिए, और ईश्वर को धन्यवाद दीजिएगा इन ब्लेसिंग्स के लिए। ग्रेटिट्यूड मस्ट होता है एनर्जी एक्सचेंज के लिए, या फिर डिवाइन वर्ल्ड में जो आपके एंजल्स आपको सपोर्ट करते हैं, आपको देखते हैं, आपकी मदद करते हैं, जो Spirit Realm में आपकी मदद की जाती है, उन सब के लिए आभारी होना बनता ही है। तो आभारी रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपके लिए कैसी रही। आपका इस समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.